हेलो स्टूडेंट्स, आज जो टॉपिक हम डिस्कस कर रहे हैं general science का फिजिक्स। general science के फिजिक्स भाग से हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है ऊष्मा, जिसका हम भाग दो आज डिस्कस करने जा रहे हैं। भाग दो ऊष्मा टॉपिक जो है वो आपके patwar general science में और REET की general science में जो साइंस एंड मैथ की तैयारी कर रहे हैं REET लेवल टू वाले स्टूडेंट्स, उनके लिए सिलेबस के अंदर ऊष्मा टॉपिक दिया हुआ है। इसके अलावा जो भी कंपटीशन एग्जाम होते हैं जिनमें general science आती है तो उनमें सभी में ये ऊष्मा टॉपिक बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसका भाग एक मैं अपलोड कर चुका हूँ, यदि आपने वो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, तो वहाँ से आप पहले भाग एक देख लें, फिर हम भाग दो की चर्चा कर रहे हैं आज के वीडियो में। और इसमें जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं उसमें एक तो ऊष्मीय प्रसार, ऊष्मीय प्रसार thermal expansion, ऊष्मीय प्रसार, और इसके अलावा हम डिस्कस करेंगे ऊष्मा का संचरण, transmission of heat, ऊष्मा का संचरण, transmission of heat. तो सबसे पहली बात करें हम ऊष्मीय प्रसार thermal expansion की, thermal expansion. तो दो टॉपिक हम आज के वीडियो में डिस्कस करें, ऊष्मीय प्रसार और ऊष्मा का संचरण। तो टॉपिक डिस्कस करने से पहले सब्सक्राइब कर दें हमारे यूट्यूब चैनल को, साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी ऑन कर दें ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो अपलोड होता है मेरे यूट्यूब चैनल पर उसका जो नोटिफिकेशन बॉक्स में आपको नोटिफिकेशन प्राप्त हो जाए। और आपके लिए मेरे वीडियो जो है बहुत ही बेनिफिशियल होने वाले हैं जो जो भी स्टूडेंट्स कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। आप यूट्यूब पर मेरे चैनल को Shashi Sidana नाम से भी सर्च कर सकते हैं। इसके अलावा आप किसी भी competitive exams के व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड होने के लिए मेरे mobile number double nine two eight seven eight two nine zero five पर अपना नाम व पता लिखकर व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड हो सकते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप में आपको टाइम टू टाइम वीडियो के लिंक अवेलेबल होते रहेंगे। इसके अलावा आगे मैं टेस्ट सीरीज शुरू करूंगा तो उसके भी टेस्ट जो हैं वो आपको व्हाट्सएप ग्रुप में प्राप्त होते रहेंगे। तो अब स्टूडेंट्स हम शुरू करने जा रहे हैं हमारा टॉपिक ऊष्मीय प्रसार। ऊष्मीय प्रसार क्या है? जब भी हम किसी वस्तु को गर्म करते हैं, तो ये गर्म करने का साइन है डेल्टा का। वस्तु को हमने गर्म किया तो इस वस्तु की लंबाई में परिवर्तन होता है, क्षेत्रफल में भी परिवर्तन होता है और आयतन में भी परिवर्तन होता है। तो जब किसी वस्तु को गर्म किया जाता है तो उसके लंबाई में, क्षेत्रफल में और आयतन में वृद्धि होती है। लंबाई, क्षेत्रफल और आयतन में होने वाली यही वृद्धि ऊष्मीय प्रसार के नाम से जानी जाती है। तो जब हम किसी वस्तु को गर्म करते हैं तो उसकी लंबाई में, क्षेत्रफल में और आयतन में वृद्धि होती है। लंबाई, क्षेत्रफल और आयतन में होने वाली यही वृद्धि ऊष्मीय प्रसार के नाम से जानी जाती है। इस प्रकार ऊष्मीय प्रसार को हम तीन कैटेगरी में बांटते हैं। एक तो वस्तु को गर्म करने पर उसकी लंबाई में वृद्धि होना, दूसरा वस्तु को गर्म करने पर उसके क्षेत्रफल में वृद्धि होना और तीसरा वस्तु को गर्म करने पर उसके आयतन में वृद्धि होना। जो उसकी लंबाई में वृद्धि होती है, इस लंबाई में वृद्धि की जो माप होती है उसे हम रेखीय प्रसार गुणांक बोलते हैं। रेखीय प्रसार गुणांक। तो अब आपसे पूछा जाए रेखीय प्रसार गुणांक क्या है, तो वस्तु को गर्म करने पर उसकी लंबाई में होने वाली वृद्धि का माप रेखीय प्रसार गुणांक कहलाता है। क्षेत्रफल में जो वृद्धि हो रही है उसको जो मापने का गुणांक है उसे हम क्षेत्रीय प्रसार गुणांक कहते हैं। क्षेत्रीय प्रसार गुणांक। तो क्षेत्रफल में वृद्धि की माप क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और आयतन में वृद्धि की माप जो होती है वो आयतन प्रसार गुणांक होती है। आयतन प्रसार गुणांक। तो लंबाई में वृद्धि रेखीय प्रसार गुणांक, क्षेत्रफल में जो वृद्धि है वो क्षेत्रीय प्रसार गुणांक और आयतन में वृद्धि आयतन प्रसार गुणांक से मापी जाती है। रेखीय प्रसार गुणांक को अल्फा से व्यक्त करते हैं, क्षेत्रीय को बीटा से और आयतन वाले को गामा से। अब हमारे जो टॉपिक है उसमें प्रसार, उसमें जल का प्रसार, ज़्यादातर जो क्वेश्चन आता है वो आता है जल के प्रसार से। जल का प्रसार बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जल का प्रसार। तो जल का जो प्रसार है वो असामान्य होता है। जल का प्रसार असामान्य प्रसार कहलाता है। तो जल का प्रसार जो होता है वो असामान्य होता है। असामान्य क्यों बोलते हैं इसको? क्योंकि जब जल को हम गर्म करते हैं तो जीरो डिग्री से चार डिग्री सेंटीग्रेड तक इसके आयतन में कमी आती है।
बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, जीरो डिग्री से चार डिग्री सेंटीग्रेड तक जल के आयतन में कमी आती है, यानी चार डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर जल का आयतन न्यूनतम होता है। चार डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर जल का आयतन न्यूनतम होता है। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से अगर हम जल को गर्म करना शुरू करें और चार डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म करें तो उसके आयतन में कमी आती है, और चार डिग्री सेंटीग्रेड ताप से जब हम आयतन ज़्यादा कर देते हैं, टेम्परेचर ज़्यादा कर देते हैं, तब उसके आयतन में वृद्धि होने लगती है। तो चार डिग्री सेंटीग्रेड के बाद जल के आयतन में वृद्धि होती है। तो चार डिग्री सेंटीग्रेड तक जल के आयतन में कमी आती है और चार डिग्री सेंटीग्रेड के बाद जल के आयतन में वृद्धि होती है। तो अगर हम इसको ग्राफिकली प्रेजेंट करें, ये मान लें आयतन है, आयतन, और ये ताप है, ताप, ये टेम्परेचर है जीरो डिग्री, यहाँ मान लें चार डिग्री, ये आठ डिग्री, फिर बारह डिग्री, इस तरह से ये टेम्परेचर दिखाया मैंने, जीरो डिग्री, चार डिग्री, आठ डिग्री, बारह डिग्री सेंटीग्रेड में। तो अब ये मान लें जल का आयतन है जीरो डिग्री पर, जीरो डिग्री पर जल का आयतन ये है। तो टेम्परेचर हम बढ़ा रहे हैं, ताप इधर बढ़ रहा है, तो यहाँ टेम्परेचर चार डिग्री हुआ तो चार डिग्री तक जल के आयतन में कमी आएगी, चार डिग्री तक जल के आयतन में कमी आएगी, उसके बाद जल के आयतन में वृद्धि होएगी। अर्थात जल का जो प्रसार होता है वो असामान्य प्रसार होता है। जीरो डिग्री से चार डिग्री सेंटीग्रेड तक जल के आयतन में कमी आती है, अर्थात चार डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर जल का जो आयतन होता है वो न्यूनतम होता है। चार डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर आयतन न्यूनतम। जब आयतन न्यूनतम हो गया तो घनत्व अधिकतम हो जाएगा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, घनत्व अधिकतम। तो घनत्व का सूत्र क्या है? घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन, density equal to mass upon volume. घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। तो जब आयतन में कमी आ गई तो घनत्व में वृद्धि होएगी। तो यानी जहां आयतन सबसे कम होगा वहां घनत्व सबसे ज़्यादा होगा। तो चार डिग्री सेंटीग्रेड पर जल का आयतन न्यूनतम होता है और उसका घनत्व चार डिग्री सेंटीग्रेड पर अधिकतम होता है। तो दोनों ही बातें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि जल का घनत्व किस ताप पर अधिकतम होता है, तो चार डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर जल का घनत्व अधिकतम होता है। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये आपके लिए, कंपटीशन पॉइंट ऑफ व्यू से नोट कर लीजिएगा इसको कि जल का आयतन न्यूनतम किस ताप पर होता है, चार डिग्री पर, और घनत्व जो है वो अधिकतम किस ताप पर होता है, चार डिग्री पर। तो आयतन अगर न्यूनतम है तो घनत्व अधिकतम होगा। अब हम बात करें तो हमारे दूसरे टॉपिक ऊष्मा का संचरण।
ऊष्मा का संचरण, पहले तो संचरण है क्या, संचरण क्या है? तो ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना संचरण कहलाता है, ट्रांसमिशन कहलाता है। अब संचरण की तीन विधियां हैं हमारे पास। ऊष्मा संचरण की विधियों में तीन विधियां हैं, कौन-कौन सी? एक तो चालन, कंडक्शन बोलते हैं हम लोग, चालन कंडक्शन, चालन को कंडक्शन बोला जाता है। दूसरी संवहन, Convection बोलते हैं संवहन को, Convection, संवहन, Convection, हिंदी में संवहन बोल देते हैं। और तीसरी है विकिरण, Radiation, तीसरी है विकिरण, Radiation. चालन क्या है? चालन और संवहन दोनों में ही माध्यम की जरूरत होती है। चालन और संवहन दोनों विधियों में माध्यम की आवश्यकता होती है, लेकिन विकिरण विधि में माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, विकिरण में माध्यम की आवश्यकता नहीं। और अगर माध्यम है भी सही मान लो, तो उसमें परिवर्तन नहीं होगा, माध्यम जैसा है वैसा ही रहेगा, उसके ताप में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं आएगा। तो इसमें जो इम्पोर्टेंट बात है, इसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, यानी बिना माध्यम की सहायता से, तो माध्यम की आवश्यकता नहीं है, बिना किसी माध्यम की सहायता से अगर ऊष्मा का संचरण हो रहा है तो वो विकिरण विधि है। या अगर आपको यूं दे, दे देता है कि ऊष्मा का संचरण हुआ है जिसमें माध्यम को गर्म नहीं किया गया, यानी माध्यम के ताप में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है, तो वो विकिरण विधि है। क्लियर? चालन में क्या होगा? ठोसों में, चालन में माध्यम चाहिए तो ठोस में जो ऊष्मा का संचरण है, ठोस में जो ऊष्मा का संचरण है वो चालन विधि से होता है। इसमें कण जो है अपना स्थान नहीं बदलते। कण बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कण अपना स्थान नहीं बदलते।
कण जो होते हैं वो अपना स्थान नहीं बदलते, लेकिन एक कण से दूसरे कण को ऊष्मा का स्थानांतरण कर देते हैं। यानी कण अपना स्थान बदले बिना, कण अपना स्थान बदले बिना ऊष्मा जो होते हैं वो दूसरे कण को दे देते हैं। क्लियर? जैसे अपने किसी धातु की छड़ को गर्म करते हैं तो यहाँ कण लगे हैं, ये धातु के ये कण हैं, ये मान लो उस मेटल के पार्टिकल्स लगे हैं, धातु के कण हैं। अब अपने क्या किया, इस छोर को गर्म किया तो ये कण गर्म होगा, तो ये कण जो होगा अपनी ऊष्मा इस कण को दे देगा। ऐसे हम इस छोर को गर्म किए जा रहे हैं तो ये कण गर्म होते रहेंगे बार बार, तो ये अपनी ऊष्मा इसको देते रहेंगे। अब जैसे इनका ताप ज़्यादा हो जाएगा ये अपनी ऊष्मा आगे दे देंगे, ऐसे जब इनका ताप ज़्यादा हो जाएगा तो ये अपनी ऊष्मा आगे दे देंगे। तो ये छोर हम लगातार गर्म कर रहे हैं और कण अपना स्थान नहीं बदल रहे, लेकिन ऊष्मा जो है वो आगे पहुंचा रहे हैं और अंततः धीरे धीरे ये छोर भी गर्म हो जाता है। तो इस प्रकार ठोस में जो ऊष्मा का स्थानांतरण होता है वो चालन विधि से होता है, जिसमें कण जो होते हैं अपना स्थान नहीं बदलते और ऊष्मा अगले कण तक पहुंचा देते हैं। लेकिन बात करें हम संवहन की, तो संवहन में क्या होता है, इसमें कण अपना स्थान बदलते हैं। कण जो होते हैं वो अपना स्थान बदलते हैं। जो कण ऊष्मा लेगा, इसमें तो क्या हुआ, पहले इस कण ने ऊष्मा ली लेकिन इसने अपना स्थान नहीं बदला। इसमें जो कण ऊष्मा ले लेगा वो अपना स्थान बदल देगा और उसके स्थान पर दूसरा कण आ जाएगा। इसमें ऐसा नहीं हुआ, इसमें ये कण गर्म हुआ, इसने आगे ऊष्मा दे दी, अगले कण ने आगे ऊष्मा दे दी, अगले ने आगे ऊष्मा दे दी। इसमें क्या होगा, जो गर्म होता जाएगा वो अपना स्थान बदलता रहेगा, उसकी जगह दूसरा कण आता रहेगा। तरल में तरल में ऊष्मा का एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना, यानी तरल में ऊष्मा का स्थानांतरण संवहन विधि से ही होता है। तरल क्या होता है, जिसमें प्रवाह की क्षमता होती है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर बहने की क्षमता होती है। तो गैस और द्रव दोनों ही तरल हैं, गैस और द्रव दोनों ही तरल हैं। तो गैस और द्रव में ऊष्मा का स्थानांतरण Convection यानी संवहन विधि से होता है। अब देखो होता क्या है, जैसे मान लो अपने पानी गर्म कर रहे हैं, ये मैंने एक पात्र में पानी लिया और इसे गर्म करना शुरू कर दिया, ये मैं इसे गर्म कर रहा हूँ। अब सबसे पहले इसके पैंदे पर ये नीचे वाले कण हैं, ये उसके ऊपर मान लें अपने ये कण है, उसके ऊपर मान लें ये कण है। अब जो कण नीचे वाले कण सबसे पहले गर्म होंगे, तो जो कण गर्म होगा वो ऊपर चला जाएगा। जो कण गर्म होगा, गर्म होकर ये कहाँ चला गया, ऊपर, और ऊपर वाला कण कहाँ जाएगा, नीचे। क्लियर। ऐसे जो कण गर्म होता रहेगा वो ऊपर जाता रहेगा और ऊपर से ठंडा कण नीचे आता रहेगा। अब ठंडा कण जब ऊष्मा ले लेगा तो वो ऊपर चला जाएगा, ऊपर वाला कण नीचे आ जाएगा। इस प्रकार कण जो है वो अपना स्थान बदलते हैं इसमें, और चालन में कण अपना स्थान नहीं बदलते, लेकिन ऊष्मा एक कण से दूसरे कण को स्थानांतरित होती है। संवहन में कण अपना स्थान बदलते हैं। क्लियर। कण अपना स्थान बदलते हैं, जो कण गर्म हुआ वो ऊपर चला जाएगा और ठंडा कण नीचे आ जाएगा। इस प्रकार ऊष्मा का जो संचरण है वो कण अपना स्थान बदलकर करते हैं। क्लियर। जो गर्म और ठंडी जल धाराएं हैं वो संवहनी है, संवहनी धाराएं बोलते हैं उनको, गर्म और ठंडी जल धाराएं। तो वो संवहन विधि से ही चलती हैं, गर्म और ठंडी जल धाराएं। तो तरल में और द्रव में, तरल में यानी गैस में और द्रव में ऊष्मा का जो संचरण होता है वो संवहन विधि से ही होता है। अब आती है विकिरण विधि, तीसरी और अंतिम विधि विकिरण विधि, जिसमें माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, और अगर माध्यम है भी सही तो उसके कणों में किसी प्रकार, उसके कणों के ताप में किसी प्रकार का कोई परिवर्तन नहीं होगा। जैसे अब देखिए, मान लो सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है इसका, सूर्य का प्रकाश जब पृथ्वी पर पहुंचता है, सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है, वो विकिरण विधि है। उसमें वायु गर्म नहीं होती सूर्य के प्रकाश से, पृथ्वी गर्म होती है। सूर्य के प्रकाश से पृथ्वी गर्म होती है। उसके बाद पृथ्वी जो होती है इस प्रकाश का अवशोषण भी करती है और परावर्तन भी करती है। पृथ्वी इस प्रकाश का अवशोषण भी करती है और परावर्तन भी करती है, और इसका जो भाग परावर्तित होकर वायु में जाता है वो परावर्तित प्रकाश ही वायु को गर्म करता है। लेकिन जब सूर्य की किरणें पृथ्वी पर आती हैं तो वो वायु को गर्म नहीं कर पाती, तो वो विकिरण विधि से पृथ्वी पर आती हैं, वो वायु को गर्म नहीं करती, पृथ्वी गर्म होती है और उस प्रकाश से पृथ्वी गर्म होती है, और पृथ्वी जो होती है वो इसके कुछ भाग को परावर्तित कर देती है और कुछ भाग को अपवर्तित, कुछ भाग को परावर्तित कर देती है और कुछ भाग को अवशोषित कर लेती है। कुछ भाग को परावर्तित कर देती है, कुछ भाग को अवशोषित कर लेती है। वो परावर्तित भाग जाकर वायु में वायु को गर्म करता है। सूर्य की किरणें डायरेक्ट वायु को गर्म नहीं कर पाती, तो सूर्य की किरणें पृथ्वी पर विकिरण विधि द्वारा पहुंचती हैं। क्लियर। ऐसे ही मान लो अपने कोई गर्म किया, कोई भी चाय है, मान लो गर्म चाय गिलास में रखी है अपने पास, गर्म चाय गिलास में रखी है, थोड़ी देर बाद ये चाय ठंडी हो जाएगी, वो विकिरण विधि से ही होगी। उसमें आसपास का माध्यम जो है उसका ताप में कोई परिवर्तन नहीं आएगा, वो जैसा टेम्परेचर था उसका वैसा ही टेम्परेचर रहेगा, लेकिन इसमें ऊष्मा का संचरण हो गया, इसमें से ऊष्मा निकल गई यहाँ से, लेकिन आसपास के माध्यम में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। तो माध्यम का ताप न बदले या जिसमें ऊष्मा के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता ना हो तो ऐसा संचरण विकिरण कहलाता है, विकिरण। तो इस विधि में वस्तु, ऊष्मा जो होती है गर्म वस्तु से ठंडी वस्तु की ओर जाती है, पर उसके लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती, या अगर माध्यम लिया भी जाए तो माध्यम में कोई परिवर्तन नहीं होता। तो स्टूडेंट्स, ये था ऊष्मा का संचरण और ऊष्मीय प्रसार। उम्मीद करता हूँ आपको टॉपिक समझ आया होगा। तो यदि आपको मेरा टॉपिक समझ आया है, अच्छा लगा है, तो कृपया मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन का बटन भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार के आपके लिए बेनिफिशियल वीडियो आपको समय-समय पर उपलब्ध होते रहें। तो मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। धन्यवाद।